इस करकराती ठंड में लालू प्रसाद यादव पहुंचते हैं छपरा, जहां सांस्कृतिक कार्यक्रम का वो उद्घाटन करते हैं और कहते हैं कि जैसे ही यहां का हमको निमंत्रण मिला, हम खुद को रोक नहीं पाए, हम यहां आने के लिए मजबूर हो गए। और छपरा की धरती पर लालू प्रसाद यादव ने अपनी उपलब्धियां तो गिनवाई ही, साथ-साथ वहां के लोगों का दिल जीत लिया। आधी रात में छपरा के बलुआ गांव में पहुंचे लालू प्रसाद यादव को देखने के लिए भीड़ लग गई और कार्यक्रम में पहुंचकर लालू जी ने कार्यक्रम में चार चांद लगा दिया। बताते हैं आपको छपरा की धरती पर पहुंचकर लालू प्रसाद यादव ने क्या कुछ कहा है और वहां के लोग उस पर क्या कुछ कह रहे हैं। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। देखिए, लालू प्रसाद यादव के प्रशंसकों की बिहार में कमी नहीं है। आज भी लालू के फैन बिहार के कोने-कोने में बैठे हुए हैं और कारण यही है कि लालू यादव अपने प्रशंसकों को उतना ही चाहते हैं जितना जनता उन्हें पसंद करती है, उनके प्रति प्रेम जाहिर करती है। और उसका सीधा असर अब छपरा में एक कार्यक्रम में पहुंचकर लोगों के दिल पर लालू प्रसाद यादव छोड़ आए हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि छपरा के बलुआ गांव में गुरुवार की देर रात आदर्श नवनियुक्त छठ पूजा समिति के द्वारा एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया था, जहां पर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को बुलाया गया था और लालू प्रसाद यादव को निमंत्रण भेजा जाता है। हालांकि वहां के लोगों को लगा था कि देर रात इस ठंड में लालू यादव वहां नहीं जा पाएंगे, मगर लालू जी ने सबको गलत साबित कर दिया और एक बार फिर से बता दिया कि वो जनता से कितना प्यार करते हैं। आपको बता दें कि पुराने अंदाज में लालू प्रसाद यादव फिर से लौट चुके हैं। हालांकि उनका ये अंदाज भले पुराना हो, लेकिन लालू प्रसाद यादव अब पहले वाले नहीं रहे, अब काफी बूढ़े हो चुके हैं, तबीयत इनकी खराब रहती है। बावजूद इसके अपनी तबीयत की फिक्र किए बिना, अपने स्वास्थ्य को देखे बिना वो देर रात कार्यक्रम में पहुंचते हैं और वहां उद्घाटन करते हुए देखे जाते हैं। स्क्रीन पर आपको तस्वीर नजर आ रही होगी, जहां उजला कुर्ता पैजामा और काले रंग की बंडी पहने लालू प्रसाद यादव ने अपने गले में शॉल भी बांध रखा है। साफ नजर आ रहा है कि लालू जी को ठंड लग रही है, लेकिन उन्हें पता है कि उनका इंतजार सैकड़ों लोग वहां पर बैठकर कर रहे हैं। पूरा गांव इंतजार में बैठा है कि लालू जी आएंगे और कार्यक्रम का उद्घाटन किया जाएगा। तो इतने लोगों का दिल राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव कैसे तोड़ देते। बिहार के गरीबों की मसीहा कहे जाने वाले लालू यादव कार्यक्रम में शिरकत करते हैं और वहीं की ये तस्वीर है जो आपको फिलहाल हम स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। बाकी कार्यक्रम में और भी कई नेता मौजूद थे। कार्यक्रम का उद्घाटन करते हुए लालू यादव ने जातिगत गणना पर भी खूब बोला। वो कहते हैं कि बिहार सरकार ने जातिगत जनगणना पूरा करवा लिया है, इसका फायदा आप लोगों को होगा।
वो ये भी कहते हैं कि गणना की जो रिपोर्ट आई उसके बाद आरक्षण की सीमा को अब बढ़ा दिया गया है। आने वाले समय में पिछड़े और निचले तबके लोगों को इसका खूब फायदा होगा। वहां बैठे लोग तालियां बजाते रहते हैं और लालू यादव छपरा की धरती पर हुंकार भरते रहते हैं। आपको बता दें कि सांस्कृतिक कार्यक्रम में लालू प्रसाद यादव छपरा पहुंचकर वहां के लोगों से छपरा की धरती के बारे में खूब बात करते हैं और कहते हैं कि ये तो पावन धरती है, यहाँ भला आना कौन नहीं चाहेगा। हमें जैसे ही यहाँ का निमंत्रण मिला हम खुद को रोक नहीं पाए। हालांकि ठंड बहुत है, तबीयत भी हमारी खराब रहती है, लेकिन हमसे रहा नहीं गया और आप लोगों के पास हम चले आए। देर रात को लालू जी वहां पहुंचते हैं और वो नज़ारा देखने लायक था। आपको बताते चले कि लालू यादव वहां बैठे लोगों से संवाद कर रहे थे और वहां तालियां गूंज रही थी। कार्यक्रम में चार चांद लालू जी ने वहां पहुंचकर लगा दिया। अब वही तस्वीर लगातार सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। लालू प्रसाद यादव ने वहां जो कुछ भी कहा, अपनी उपलब्धियां गिनवाई, वो वीडियो भी सामने आया। उसके बाद लोग जमकर लालू जी की तारीफ करने में लगे हुए हैं और कह रहे हैं कि इसीलिए हम कहते हैं कि लालू प्रसाद यादव जैसा कोई ना आज तक हुआ, ना है और ना कभी होगा। बाकी अब इसको लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? आपने तस्वीर देख ली, आपने कहानी जान ली किस तरीके से इस ठंड में देर रात लालू जी वहां पहुंचते हैं छपरा के कार्यक्रम में और वहां पहुंचकर लोगों से बातचीत करते हैं, बैठते हैं, मुलाकात करते हैं और क्या कुछ उन्होंने कहा ये भी आपको हमने बता दिया है। उस पर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी खबरों के लिए बने रहिए जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।